तो गाइस यह है साउथ इंडियन खाना जो कि साधी में मिलता है तो तो सबसे पहले हम लोग जाते है अक्छे ब्रो के दोस्तों को सी आफ करें तो गाइस इसके बाद हम लोग निकल परते हैं गुरुनानक जीरा साहेब गुरुद्वारा के लिए और ये मेरी लाइफ में पहली बार गुरुद्वारा की विजिट थी गुरुद्वारा बहुत ही अमेजिंग है और सबसे अमेजिंग बात यहां किये कि यहां जमीन से पानी निकलता है और यहां पे पानी निकालने वाले थे श्री गुरुनानक देव जी जो कि पंद्रा सो के करीब बीदर आये थे गुरुद्वारा साहेब के बाद अब हम लोग जा रहे हैं विदर फोर्ट की तरफ विदर फोर्ट सुबह के नौ बजे से लेकर सामके पांच बहे तक खुला रहता है तो गाइस इस समय हम लोग हैं विदर फोर्ट में और अनफॉर्चनेटली यहां पे कोई गोप्रो या कैमरा अलाउट नहीं है में, तो में तो आप फोन करने वाले हैं विदर फोर्ट चॉद्हासो सदी का ठीय पुराना एक to a grab history में यहाँ इंट्रेस्ट रखते है तो आप यहां जाखते हैं यहे हमाने जमाने के हतीयार विदर फोर्ट की लेक के लेक दने जा रहे सुखी नहीं पड़ती है कि पहुच गए भूम गंडवेशर लेक सौरी प्रणाशेशन के लिए माफी चाहता हूं कि बहुत ही पुराने जमाने की ये लेख है तो यह यह फैली जिनके साथ मैं लास्ट्री डेस से था और साधी फंक्सन अटेंड करना था अटी आप लोग साथ बिल्कुल ऐसा नहीं लगाना मुझे कि मैं खड़ से बारू आप सबने को पाथ केर थी अंकल अंकल आपके साथ डाम करके मज़ा आया आप साथ अच्छा लागा और वो जो आंटी थी वो भज़बर्दस थी आंटी किया तो नहीं कहीं हो कर दिए नहीं का अटी संब्सक्राइब को अठी निखिए निकलना थे लिए ज़िए यहां कौशी बस मिलती है कि महाँ पर मुझे ठेट्रा बाद एक लोकेशन है जहाँ पर मेरा होस्तल है कर दो कि अधिकेट पाउंटर के साथ जिनों ने मुझे जाए भी बिला दिये साथ में यहाँ पे जो है बीदर से हाइदराबाद वाली बस उच ट्वंटी मिनिट्स के लिए रुकी ही है आप लोगे सी वहाँ एक्षे ड्रेस होगी है तुर्ण नौस के साथ ड्रेस नहीं होगी है स्वी नगर गडवाद, फुत्रा कुछ तो अभी मैं होस्तल पॉंचने वाला हूं और लगवाद 10 मिनिट्स का वर्किंग डिस्टेंस है जैसा मुझे फोंडे बताया गए लगडी का फुल तो मैं है अगया हूं अब गूगल मैपस की मदद से पहुंचना है तो बस जो स्टॉप था वीच रोड में था और उसके बाद अब मैं होस्तल तक जा रहा हूं जो कि अब एक किलो मेंटर दूरी पे था एक मिनिट का डिस्टेंस बाकी है यहां का मौसम थंडा है लाइक नुमिडिटी भी नहीं है okay so hostel यहीं कही होना जाए सामने अस्टल let's cross yeah this is a hostel I have reached to your hostel and तो यहां पर मैं अपने होस्टल के ओनर से बात कर रहा था जो मुझे इंस्ट्रक्शन दे रहे थे किस तरीके से मैं अंदर एंट्री ले सकता हूँ तो इस तरह का सिस्था मैं यहां पर अप्टी दर्वाजे खोलने के लिए इस पर आएगा उसके बाद पास्वर्ड डाला है अग्तर दिस्था वस्ट वर्क बट रॉंट वर्क वर्क पता नहीं कैसे होगा देखते हैं वियर प्रापी लाप तो बेड़े तरह के लिए खुलो अमर कट्शेए कि अ कि अ